मुष्कार दोस्तों वरजेश कुमा शर्मा और विशेश शुरू करने से पहले सभी को जाहिए तो दोस्तों आज का मेरा विशेश बहुत ही गंभीर है और जिसके उपर मैं चर्चा करूंगा बहुत कुछ है सिखाने के लिए पर इतना टाइम नहीं दे बाता अपने यूटूब पर जितना टाइम लगता है अपना सिखाने की कोशिश करता हूं में सो दोस्तो। संगीत में जतने भी इंर्टुमेंट है वंता हैँ में में गीटार है सरहिए सैक्सफौन हो जतने भी माउथ होर्गन हो गया यह सब लींग में ही होके बस्ते हैं सो दोस्तों क्या होता है कि जब तक कोई इंस्ट्रुमेंट ट्यून ना किया जाए तब तक उसका बजाने का मज़ा और स्वाद नहीं आता सिर्फ एक मूझीशन को ही पता है की संगीत में सुवाद कैसे लिया जाता ह। और एक सिंगर को पता होता है कि संगीत में स्वाद सिंगिंग करके कैसे लिया जाता है यह कोई आम आदमी इस चीज़ को इस फेलिंग को नहीं समझ सकता है जो नौन म्यूजिकल लोग होते हैं उनको तो कुछ भी सुनाता तो उनकी लिए अच्छा है पर जो नौलेश्फूल लोग होते हैं वो थोड़ी सी कमी में उनका मज़ा करकरा हो जाता है आप खुछ सोच के देखो कि अगर एक म्यूजिशन का इंस्रुमेंट ट्यून ना हो तो उसके लिए कितनी बड़ी प्राव्लम करेंट हो सकती है मलब सबसे बड़ी बात आती है सेल्फ रिस्पेक्ट वह अपनी इमेज ऐसा लगता है मेरी बहुत इमेज खराब हो लिए हैं सो आज मैं इसी पर चर्चा करूँगा आज का एक विशे पकड़ा है तबला तबला क्या होता है की अब यह सांद सुन लो और यह उतर गया ऐसा लग रए थिक्वन खतम रहे है अब इसको से स'm हो अ जूरत के साउन थे मैं कुछ दिन्य जरूर थी मैंने थोगा, थोड़ा थोड़ा आपको नजरा जा जाओगा, आगा इसको फूरद था और त्यून में करना है दगेखा तो यहां पे थोड़ी पूसा लो जदिसा लो लकडी कार्ट यह जितनी मेरी जूरूर के से तो क्या हुआ कि अब यह बजने में बहुत अच्छा लगेगा तो दोस्तों यह भी भी ट्यून नहीं है अटलीस कि मुझे इसमें चार गट्य लगाने की जूर्ट पड़ेगी कि क्या होता है कि डगा ट्यून करने के लिए सबसे पहले मैं बताना जाओंगा कि कोई भी एक्सपेरिमेंट खुद ना करें जो करने कर रोतें उनके पास जाए पहले तो डगे को चटू को प्र क्रेवाइसे खीची लगवा वा लो क्या आसा torque लोते कि विछी ना लगी हो ना तो थोड़ा Roth-кив मेंने ऑड़े-ड़े अगर उसको चड़ाना है तो यह हथोड़ी लो और यहां पर इससे क्या होगा कि आपका डगा ट्यून में आ गया और इसके भी स्वर होते हैं पाधानी साथ अकीर ट्यून होता है इसे बेस बोलते हैं बेस मलब प्रॉपर बेस से त्यार होना चाहिए जैसे कि शियाही मिदान के नारा मलब इसी के पीच में सारा तबला प्ले होता है और हमेशा बजाई की किटम में समय इस चीज़ को बड़े टिकार जाएता है अब दोस्तों इसी तरह चट्टू को ट्यू यह चड़ा होगा यह उतर गया यह उतर गया तो इसकी यह तबलार सुर में हैं नहीं तो दोस्तों आप सबसे बड़ी बात की क्या होती है कि मैंने बड़े अच्छे मलब बजाने वाले कलागार देखी है पर उन्हें जैसी यह घर उपर नीची दिखे रहे ना यह किसी अधर स्टूडेंट का चट्टू है यह नहीं जो प्रफेशनल चट्टू होता कुछ देखने में ऐसा होता है इनके घर को देखो बिल्कुल प्रॉपर बेसे क्लियर में रज़र आ रहे हैं तो क्या होता कि यह स्टूडेंट्स ने यहां पर अपनी तरब से बिल्कुल जोर होता है कि जो बद्री होती है आपने देखा होगा कि यह चारों बद्रियां चड़ी हुई है तो अब यह लास्ट सिच्वेशन पर है अभी क्या होगा कि मैं इसको कारियर के पास लेके जाऊंगा तो खिच्ची डिल्वाँगा हिची डिल वाने से सारा प्रॉपर में अजएगा ठीक है ख класс करें तो नहीं करने के लिए बतायू होता है ख्रम प्रूब तो चट्टू भी तीन तरह के होते हैं एक हाई पीछ का चट्टू होता है एक होता है लोग पीछ का चट्टू होता है जिसका मुझ थोड़ा खुला चौड़ा होता है दोस्तों ध्यान रखना कि त्यूनिंग के लिए क्या होता कि नालेज होनी बहुत जूड़ी है अगर आपको नालेज ने तो आपको नहीं कर सकते जिस चट्टू का मुझ चोड़ा होगा वह हमेशा बेस में बोलेगा मलब मोटी अवाज में और जिसका इस प्रकार का चट्ट सब्सक्राइब करने के नियम क्या है सा रे मापा पहला दूसरा तीसरा चोथा काला ठीक है उसके बाद रे कोमल गागोमल मातिवर धाकोमल नीफोगल यह राग के अकॉर्डिंग भी चट्टू होते हैं जितना महावाईने नौलेज दिया में अपने समझाने की कुशिश कर अगर हम क्या करेंगा कि एसे लगातार वन टूट्री फाइल सिक्सावण गर्ण बद्रियां चट्री चल्टाएं चल्टेंगी तो क्या होता है लोग अक्सर गल्तियां करते हैं तो हमेशा दोस्तों बदरी इधर से चड़ेगी और उसी के सीद से इधर से चड़ेगी फिर इधर से बंद्री चड़ेगे एदर से बंद्री फिर इधर से बंद्री फिर इधर से बंद्रीunft इर चड़ेगी मलब T आप गया तो जैसे यह घर उपर नीचे बजने ना वैसे ही बजेंगी तो दोस्तों बताना चाहूंगा कि चट्टू ट्यून कैसे होता है जैसे कि बिड़े दिखाना यह पहला काला देखों दोस्तों पहला काला है अगर मोलियूम का साथ कर दोस्तों यहां देखों सुर मैच हो रहा है यहां मिलकूर ट्रॉपर ट्यून है जहां चट्टू उतर गया अब इसको ट्यून करने के लिए ठोखना पड़े गए यहां बिलकूर ट्यून है यहां उत्रा हुआ है हरा यहां तो यहां परतोरी डोक ही बनेगी स्विन आपर आपको आपको देखो आपको आपको कर दोए आपको अब सुनना है दिल्कुर पॉप्र वेसे हैं तोड़ा सा तेटिक वासे तबाना है यहां सोर उत्राव है तो यहां थोड़ी बजेंगी तो यहां फुरु चड़ा हुए उसको तारना हुए अब बताना चाहंगा कि दोस्तों क्या होता कि अगर चट्टू का सुर चढ़ाना है तो थोड़ी उपसे बजेगी तो यह मैच करने के लिए तो यह मैच करने के लिए सुनना पड़ेगा किसके साथ मैच करना है अगर सुर को उतारना है तो चट्टू का हमेशा यह थोड़ी ऐसे नीचे ऐसे क्लिक होगी तो ऐसे सुर उतर जेगा तो दोस्तों यह थोड़ा सा पैंतरा था तबला ट्यून करने का तरीका अब मैं तो यह उतर गया ठीक है एक एक छोड़ के उतारना है फिर एक छोड़ के उतार देना है तो यह ऐसे उतार में सारे उतार दू अब क्या होगा कि तबले का चट्टू का सुर उतर जेगा अब दिख्वा आप सुनने में देख लो बना चट्टू बिल्कुल नहीं बोल रहा है ऐसा लगता जैसे मिर्दंग बई रहा है अभी जो चट्टू इतना अच्छा बई रहा है अगर खुद आप अहसास करो कि अगर आपका चट्टू बेसुरा हो जाए तो कितना बुरा लगते तो मैंने बिल्कुल ही बेसुरा कर दिया तो आप खुद अंदाजा लगा लो कि इतना बुरा लग रहा है सुने अब इसको क्यून कैसे करेंगे सबसे पहले मैं सारे गटे ठोकूंगा यहां आवाज देखो चड़ रही है पहले मैंने इधर का डगटा ठोका तो अब इसके बराबर का इधर से लो और इसके बाद इधर से किसी के लगते पिर यहां जितना आपकी अकॉर्डिंग से सीध में आना चाहिए थोड़ा थोड़ा ठोकना यह पूरा ही ठोकता है इसके बाद जब सारे लास्ट गटार इधर रही इसको दोस्तों कभी भी चट्टू मलब ट्यून करना है तो यहां दे रहे हैं कि थोड़ी कहां मारने आपने यहां थोड़ी मारने आते हैं ऐसे इस तरफ से नोक से मारना है है ऐसे है है दोस्तों अब देखो यह तबला बोलता है यह दोस्तों अब यह था पर क्योंड कर रहा हूं मलब की तीसरा काला ना नहीं पांचवा काला था शुद था अचाना का इस वस्तों चाड़ गया नीचे से बारो कि अ कि अ हुआ है वह दुक्रणा दूटब सब्लेट अढ़ाए अ हुआ अ अब यह चड़ा हुआ है इसको इसे आगे यहां पर भी चड़ा हुआ है आगे यहां चड़ा हुआ है अगर आपको लगता है कि अभी भी चड़ा हुआ है तो आप ऐसे को अब यहां चड़ा हुआ तो यहां सुख़ा हुआ कि अगे सुख़ा तो दोस्तों इसी तरह है अब देखो कि मैं पहले जो मलब तबला बजा रहा था वह पहले काले से अब यह पांचवे काले पर ट्यून हुआ है इधर देखो ज़्या दोस्तों कि सारे मापा धा मतलब यह लो पीच का धा है सारे मापा धा अगर मैं इसको हाई पीच पर ट्यून करता है तो यह पांचवागा लाओता तो यह चट्टू बहुत तीखा बोलता जैसे कि मैंने बताया था कि दोस्तों मलब तबला हमेशा पांच स्केल पर ट्यून होता है सारे मापा धा इंग्लीश में है cd cd fg a cd cd fg a cd cd fg a cd fg a cd e fg a b c cd e अब भी प्रॉपर ट्यून है दोस्तों क्या होता है कि अबला ट्यून होने के बाद भी पाच-दस मिंट बाद तबला रंग दिखाता है एक बंद से रंग नहीं दिखाएगा तो यह मैंने आपको तबला ट्यून करने की मिलब थोड़ी सी टेकनिक उताई देगी उसके बाद अब जाने से पहले तबला ट्यून करना बहुत जोई है वही समझाने की कोशिश करो सब्सक्राइब अब ध्यान रखोंगी दोस्तों अजिए अपने है तोड़ी यहां रची पे यहां यहां बार बार करोगे तो ट्रॉट लग जेगा मनुद तबले के 16 घर होते दोस्तों यहां से गिल्लों एक दो तीन चार पान छे साथ आठ आठ नो दस ग्यारा बारा तीरा चौदा पंद अब भी गलती नहीं करनी आपने बद्री पे थोड़ी ने बार नहीं बार जाएगी उसके बाद क्या है दोस्तों इस हतोड़ी को यहां अगर आपके पास गटा नहीं है फुड़ा थोड़ी नीचे गोलो यह एमर्जंसी स्टिक जिसी कहते हैं मनुद उसके बाद देखो ब आपट बाद पाद बाद कर दोड़ी नहीं है जुड़ी को यहां थोड़ी बाद कर दोड़Upार नहीं है और अब Windows कमिया ब्रसनादे में क्या होता है कि प्रॉपर मेरे ईख्डम से नहीं किसी नहीं जितना मेरी मैने इस प्रफ ढह और की है आइप कही बर क्या होता है कि genome गोण दे के विलगता है ना कि दुनिया सीक रही है नई सीह और और फिर बहुत दुख लगता है कि हमने इतनी में प्राइवेसी चीज समझाई और समझने वाले ने समझानी तो अगर मेरी बात कुछ समझ ना आई हो तो प्लीज मुझे कॉल करके पूछ सकते हो वर्टसप पर वीडियो गुलाने की कोशिश करूंगा डाल के भेज सकता हूं उमीद है कि आपको मेरी इतनी इस वी वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिल गया होगा और जितनी जानकारी मेरे पास थे उतने देनी की कौशिश की अभी बहुत कुछ है बलब एकदम से दिमाग में नहीं आता हूं और मैं हमेशा रिपीट करता हूं कि मेरे पास कट करो अड़िट करो है ना बार बार दस टेक लो मेरी कोई भी वीडियो होती है तो एक टेक में ही मैं डाल देता हूं और बस इससे ज्यादा मैं कुछ कह नहीं सकता बस लास्ट बिंती कर रहा हूं कि मेरा चैनल स्क्राइब करें शेयर करें कमेंट करें कुछ कम हो तो